चिरेका में टेक्निकल सुपरवाइजर कॉन्फ्रेंस। अन्याय किसी के साथ भी बर्दाश्त नहीं, Shivgopal Mishra. Asansol C L W all India railway men's federation के महामंत्री शिवगोपाल मिश्रा ने चिरेका में टेक्निकल सुपरवाइजर कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा कि फेडरेशन की कोशिश है कि किसी भी कैडर के साथ अन्याय न हो। हर कैडर को न्याय दिलाने के लिए फेडरेशन संघर्ष से पीछे हटने वाला नहीं है। महामंत्री ने भारतीय रेल की चुनौतियों की चर्चा की और कहा कि सरकार रेल को कारोबार समझती है और कहती है कि कारोबार करना सरकार का काम नहीं है। उसका इरादा साफ है, इस कठिन हालात में हमें संगठित होकर सरकार से मुकाबले के लिए तैयार रहना होगा। चिरेका में C L W railway men's union द्वारा आयोजित इस कॉन्फ्रेंस में महामंत्री ने कहा कि तमाम जुल्म और तकलीफ के बाद भी जिस तरह से सुपरवाइजर साथी अपने काम को अंजाम दे रहे हैं, उसकी जितनी भी सराहना हो कम है। महामंत्री ने कहा कि 4600 ग्रेड पे वालों को कैडर स्ट्रक्चरिंग सुविधा नहीं है। इस मामले में विभिन्न स्तर पर बात हो रही है, जल्दी ही इसमें कुछ न कुछ बेहतर की उम्मीद है। हमारी कोशिश है कि 4600 ग्रेड पे को अगर 4800 कर दिया जाए तो इससे उनके पदोन्नत के रास्ते खुद ही खुल जाएंगे। महामंत्री दोहराया कि नाइट ड्यूटी अलाउंस एनडीए भीख नहीं है, ये हमारा अधिकार है। फिलहाल AIRF ने काफी प्रयास करके रिकवरी पर तो तत्काल प्रभाव से रोक लगवा दिया है। उन्होंने साफ किया है कि किसी को भी घबराने और परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो लोग भी प्रकृति के खिलाफ काम करते हैं सभी को एनडीए का लाभ मिलेगा। तैंतालीस हजार छह सौ वेतन इसमें कोई रोड़ा नहीं बन सकता। महामंत्री ने कहा कि नई पेंशन स्कीम का विरोध 2002 से ही शुरू है। पूर्व महामंत्री स्व जेपी चौबे ने पत्र लिखकर इसके लागू होने से पहले ही विरोध शुरू कर दिया था। महामंत्री ने कहा कि आज एनपीएस के तहत पैसा कट रहा है, ये तो हमें पता होता है, लेकिन ये पैसा जा कहाँ रहा है ये किसी को पता नहीं है। इस मामले में काफी बात हो रही है। हम पुरानी पेंशन की बहाली को लेकर संघर्ष से पीछे हटने वाले नहीं हैं। महामंत्री ने कहा कि आज न सिर्फ भारतीय रेल में बल्कि विभिन्न उत्पादन इकाइयों और कारखानों में कर्मचारियों की संख्या काफी कम होती जा रही है। इसके बाद भी भारतीय रेल का संचालन भी अच्छे हो रहा है। उत्पादन इकाइयों में कोच और लोकोमोटिव का उत्पादन भी रिकॉर्ड स्तर पर हो रहा है। महामंत्री ने कहा कि इसके बाद ये कहना कि सरकारी कर्मचारी काम नहीं करते, ये बात पूरी तरह गलत है। इस कॉन्फ्रेंस में बड़ी संख्या में अप्रेंटिस साथी भी मौजूद थे। महामंत्री ने कहा कि देश में इस समय छप्पन हजार के करीब अप्रेंटिस है, जो पूरी तरह ट्रेंड है और वो अपना काम करने में भी पूरी तरह सक्षम है। महामंत्री ने हैरानी जताते हुए कहा कि जब देश में अप्रेंटिस के बारे में कोई कानून नहीं था, उस वक्त अप्रेंटिस की भर्ती की गई। अब जबकि कानून है और कानूनी आधार पर उन्हें नियुक्त किया जा सकता है, तो बेवजह अड़चन पैदा की जा रही है। महामंत्री ने कहा कि अब अप्रेंटिस का मामला काफी आगे बढ़ चुका है। हमें पक्का यकीन है कि आने वाले समय में सभी अप्रेंटिस कहीं ना कहीं रेल के कर्मचारी जरूर बनेंगे। महामंत्री ने भारतीय रेल की चुनौतियों की चर्चा करते हुए कहा कि आज सरकार भारतीय रेल को बेचने पर आमादा है, लेकिन जब तक all India railway men's federation है और आप जैसे लड़ाकू साथी हैं, भारतीय रेल को बेचने का सरकार का सपना कभी पूरा होने वाला नहीं है।
उन्होंने कहा कि साथी लाल झंडे के नीचे एकजुट हो जाएं, फिर रेल भी बचेगी, चिरेका भी बेचेगी और एमसीएफ भी बचेगा। सीएलडब्ल्यू रेलवे मेंस यूनियन के महामंत्री एस एन सिंह ने कहा कि अगर सरकार मजदूरों और किसानों की बात नहीं सुनेगी तो इसे जाना ही होगा। उन्होंने कहा कि आज सरकार अहंकार में है, लेकिन अहंकार टिकाऊ नहीं हो सकता, एक न एक दिन अहंकार की वजह से ही ये सरकार जाएगी। महामंत्री ने कहा कि सरकार यूनियन फेडरेशन को कमजोर करने की किन्हीं भी कोशिश कर ले, वो कामयाब नहीं होगी। रही सीक्रेट बैलेट में इक्यावन फीसदी वोट की, तो आज जिस तरह रेल कर्मचारी लाल झंडे के नीचे एकजुट हो रहे हैं, उससे वो इक्यावन फीसदी वोट हासिल करने में कोई मुश्किल काम नहीं है। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही मजदूर नेता सोमनाथ राय ने अपने तमाम साथियों के साथ सीएलडब्ल्यू रेलवे मेंस यूनियन को ज्वाइन किया। इस कॉन्फ्रेंस को मुख्य रूप से रायबरेली कोच फैक्ट्री के महामंत्री एल एन पाठक, सुरेंद्र कुमार, गुलाब यादव, राजेश बेनीवाल, एस के वर्मा समेत तमाम लोगों ने संबोधित किया।